आज की कहानी का शीर्षक है बुद्धिमान किसान। एक गांव में एक किसान, उसकी पत्नी और उसके बेटे रहते थे। किसान और उसकी पत्नी बहुत ही मेहनती थे। किसान के पास दो बैल था। किसान सुबह सुबह अपने दोनों बैलों को लेकर खेत पर चला जाता और दिन भर खूब मेहनत करता। इस काम में उसकी पत्नी भी उसका हाथ बटाती। शाम को किसान अपने बैलों के साथ घर आता, खाता पीता और सो जाता। किसान अपनी मेहनत से इतना कमा लेता था कि साल भर बैठ कर खाता। दिन ऐसे ही बीतता चला जा रहा था। धीरे धीरे किसान की उम्र भी ढलती जा रही थी। किसान अब बूढ़ा हो चला था। उसके बेटे जवान हो गए थे, लेकिन वे बहुत ही आलसी थे। वे कोई काम नहीं करते थे। अब किसान और उसकी पत्नी को अपने बच्चों के भविष्य की चिंता सताने लगी। वे समझ नहीं पा रहे थे कि वे ऐसा क्या करें कि उनके पुत्र मेहनत मशक्कत करने लगें और अपनी ज़िंदगी अच्छे से जिए। तभी किसान के दिमाग में एक बात आई, क्यों ना हम अपने बच्चों से यह कहें कि हमने उनके भविष्य के लिए सोने चांदी इकट्ठे किए थे और उसे खेत में गाड़ दिया है, ताकि वह अपनी ज़िंदगी आराम से जी सके। किसान की ये बात उसकी पत्नी को अच्छी लगी। उन दोनों ने अपने पुत्रों को बुलाया और उनसे कहा कि बेटा, अब हम बूढ़े हो गए हैं, पता नहीं कब इस संसार को छोड़ दें, इसीलिए हम तुमसे कुछ कहना चाहते हैं। ध्यान से सुनो। तुम्हारे भविष्य की चिंता हमें शुरू से ही थी, इसीलिए हमने खेत में कहीं खजाना छुपा दिया है, ताकि वक्त आने पर तुम उसे निकाल कर अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी सको। अब तुम दोनों जाओ और खजाना ढूंढ ले आओ। खजाने की लालच में उसके दोनों बेटे अगले दिन सुबह सुबह ही खेत पर चले गए और खुदाई आरंभ कर दी। अभी पूरा खेत नहीं खुदा था। शाम हो गई। दोनों थक हार कर घर आ गए। फिर अगले दिन सुबह दोनों खेत पर गए और खुदाई शुरू कर दी। खेत की पूरी खुदाई हो गई, लेकिन उन्हें खजाना नहीं मिला। अब दोनों भाई थक हार कर घर आ गए और सारी बात अपने माता पिता से कह सुनाई। पिता ने उनसे कहा, तुम चिंता मत करो, खजाना खेत में ही है और वह अवश्य तुम्हें मिल जाएगा। अब जब तुमने खेत की खुदाई कर ही दी है तो तुम दोनों क्यों नहीं उसमें बीज बो देते?
दोनों ने ऐसा ही किया। खेत में बीज बो दिए और मन लगाकर मेहनत करने लगे। कुछ महीने बाद फसल तैयार हो गई। इस वर्ष फसल की उपज हर वर्ष से अधिक थी। दोनों भाइयों ने उपज का कुछ हिस्सा साल भर खाने के लिए रखा और बाजार में बेच दिया, जिससे उन्होंने बहुत सारे पैसे कमाए। जब वे पैसे लेकर अपने माता-पिता को देने गए तो माता-पिता ने उनसे कहा कि हम जिस खजाने की बात कर रहे थे वह यही है, तुम्हारी मेहनत और लगन से उत्पन्न यह खजाना। तो बच्चों, ये कहानी कितनी मज़ेदार थी। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि मेहनत और लगन से हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं।